Hello everyone, hope आप लोगों का पढ़ाई अच्छा चल रहा होगा। This is Mihir, welcome to Forest Innovation. Let's begin.
तो आज का पहला question, identification of tree according to species is called. जो ट्री का आइडेंटिफिकेशन है उसको क्या कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर आ जाता है डेंड्रोलॉजी। डेंड्रोलॉजी क्या होता है, जनरली आइडेंटिफिकेशन ऑफ, uh, प्लांट्स होता है अकॉर्डिंग टू इट्स टैक्सन, ठीक है। तो यहाँ पे स्पेसिफिकली ट्री दिया है, tree words related to dendro, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा डेंड्रोलॉजी। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। A mix stand, a mix stand is one which is less than कितना परसेंट, अ, ट्री से कम रहेगा तो उसको मिक्स स्टैंड बोलेंगे, ठीक है। तो वो हो जाएगा 75 टू 80। अगर 75 80 से ज़्यादा रहा तो उसको प्योर स्टैंड बोलेंगे, 75 से 80 से कम रहा तो उसको मिक्स स्टैंड बोलेंगे। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। डे लेंथ और dash influence the diameter growth in a tree. Tree का जो डायमीटर ग्रोथ होता है उसमें उसको कौन इन्फ्लुएंस करता है, ठीक है। तो डे, डे यहाँ पे क्वेश्चन, अ, क्या इंडिकेट करता है, जो, अ, डे लेंथ है वो और मतलब उसका सिनोनिम क्या है पूछ रहा है, ठीक है। तो उसका सिनोनिम हो जाता है यहाँ पे फोटो पीरियड। फोटो पीरियड क्या होता है, एक दिन में कितना इंसोलेशन आता है एक प्लांट के लिए उसको बोलते हैं फोटो पीरियड, ठीक है। तो इसके हिसाब से प्लांट को तीन टाइप पे डिवाइड किया गया है, ठीक है, जिसको बोलते हैं लॉन्ग डे प्लांट, फिर बोलते हैं शॉर्ट डे प्लांट, फिर बोलते हैं डे न्यूट्रल प्लांट, ठीक है। तो ये जो क्लासिफिकेशन है यहाँ पे लॉन्ग डे प्लांट नाम से ही पता चल रहा होगा, डे लॉन्ग चाहिए इन लोगों को, इसलिए ये है लॉन्ग डे प्लांट। फिर जो शॉर्ट डे प्लांट होता है जिनको कम इंसुलेशन चाहिए उसको बोलते हैं शॉर्ट डे प्लांट। और डे न्यूट्रल प्लांट जो वो, वो होता है जिसको ज़्यादा और कम इंसुलेशन से कुछ फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे आंसर आ गया फोटो पीरियड। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The first plantation forestry was started. तो ये जो क्वेश्चन है वो आता है हमारा, अ, जो पहला प्लांटेशन इंडिया में कहाँ कहाँ हुआ था, ठीक है। पहले मेरा क्वेश्चन यही रहेगा, पहला कहाँ हुआ था। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा 1842 में, और वो हुआ था नीलांबुर टीक प्लांटेशन, ठीक है। तो आपको कमेंट में लिखना है नीलांबुर एरिया किस स्टेट में आता है, ठीक है। और ये जो प्लांटेशन हुआ था वो कनोली के द्वारा किया गया था 1842 में, नीलांबुर टीक प्लांटेशन, ठीक है। फिर आगे चलते हैं Shorea robusta. Shorea robusta is, Shorea robusta इनमें से कौन सा कैटेगरी में आता है, ठीक है। Susceptible to drought, drought hardy, high drought hardy, moderate drought hardy. तो यहाँ पे आंसर आ जाता है ससेप्टेबल टू ड्रॉट, ठीक है। जब ड्रॉट होता है तो सोरिया रोबुस्टा इसको सहन नहीं कर पाता है, ठीक है। तो मोस्ट ऑफली जो, अ, सोरिया रोबुस्टा का सीड होता है, ठीक है, और वो ठीक रेन से पहले ही जर्मिनेशन करने के रेडी हो जाता है और विद इन 15 डेज उसका वायबिलिटी चला जाता है। किसका, जो, अ, सोरिया रोबुस्टा का सीड्स होते हैं, ठीक है, उसका वायबिलिटी चला जाता है विद इन 15 डेज। तो उसी टाइम में बारिश होना चाहिए, नहीं तो वो ड्राई अप हो जाता है। अगर फिर भी बारिश हो भी गया टाइमली और जर्मिनेशन आ भी गया, फिर उसके बाद अगर बारिश नहीं होता या बारिश ख-, मतलब ख़त्म हो जाता है तो उसका रीजनरेशन सर्वाइवल रेट कम हो जाता है धीरे धीरे और वो रैपिडली ड्राई अप हो जाता है। और ये बहुत ही ससेप्टेबल टू ड्रॉट है। ड्रॉट एरिया में सोरिया रोबुस्टा का फॉरेस्ट नहीं मिलता है और, अम, सर्वाइवल ही नहीं होता है, मिलेगा कहाँ से, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, nitrogen fixing non legume legume tree, ठीक है, ये क्वेश्चन रिपीट वाला क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा कौन सा है, कैजुआरिना, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, और बाकी जो चीज़ें हैं वो सब लेगुमिनस फैमिली के अंडर आते हैं, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, Dieback, dieback is a common disease. Dieback जो डिजीज होता है वो किसमें कॉमन होता है, अभी अभी थोड़ी टाइम पहले बोला था, वो साल में ज़्यादा मिलता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो प्लांट का एक जो सीडलिंग का ग्रो हो जाता है ना, सीडलिंग हो या सैपलिंग हो, उसका जो ग्रोथ हो जाता है, फिर क्या होता है ना, वो टॉप से ड्राई अप हो, हो जाता है नीचे की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं, ऐसे जो सॉइल ये लेयर है और प्लांट यहाँ से ग्रो हो रहा है, ठीक है, ये वाला प्लांट यहाँ से ग्रो हो रहा है। फिर क्या होता है, जब ये सीडलिंग स्टेज में होता है या उससे थोड़ा सा बड़ा रहता है, तो उस टाइम में क्या होता है, तो ये जो प्लांट इस यहाँ से ड्राई अप हो के आता है नीचे, ठीक है, ऊपर से नीचे ड्राई अप हो जाता है, ठीक है। जब ड्राई अप हो जाएगा तो क्या होता है, तो प्लांट का ग्रोथ सीज हो जाता है, इत, मतलब यहाँ, यहाँ से, यहाँ से इतना तक ड्राई अप हो गया, ठीक है, तो, तो ग्रोथ तो यहाँ तक ही सीज हो गया ना, ठीक है। तो ऐसे करते ही मतलब एक कम्प्लीटली साल को कम्प्लीटली मतलब ट्री मतलब पोल स्टेज में आने तक मोर देन ट्वेंटी ईयर्स है, उससे भी ज़्यादा लग जाता है, ठीक है। तो फिर वो उसको बोलते हैं कि हाँ ये अब, अब सर्वाइव कर रहा है, तब तक उसका डाइंग बैक पीरियड चलता रहता है, प्लांट का ग्रोथ नहीं हो पाता है, इसलिए साल का जो रोटेशन ईयर है वो वन ट्वेंटी ईयर तक चला जाता है, ठीक है। जब उसका हार्वेस्टिंग एज आता है तो 120 ईयर तक चला जाता है, तो इसको बोलते हैं डाईबैक। और डाईबैक होने का बहुत सारा रीजन है, अभी तो एक रीजन बोला था पहले, जो मॉइस्चर वाला रीजन है, अगर मॉइस्चर स्ट्रेस रहता है तो डाईबैक होता है, अगर इंसेक्ट अटैक होता है तो डाईबैक होता है, अगर फायर अटैक होता है तो डाईबैक होता है, अगर एनिमल उसको ग्रेजिंग या ब्राउजिंग कर लेते हैं तो वो डाईबैक होता है। तो ऐसा बहुत सारा रीजन है डाईबैक होने का, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, Arrangement of individual soil particles into aggregate, ये वाला भी रिपीट क्वेश्चन है, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर है सॉइल स्ट्रक्चर, ठीक है। और बाकी सॉइल क्लास बोला था, सॉइल टेक्सचर भी डिस्कस किया था, सॉइल ग्रुप ये आगे डिस्कस करूंगा, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, A succession in which vegetation affect the ecosystem to bring about consequent consequent change. यहाँ पे क्या होता है, एक सक्सेशन होता है जहाँ पे वेजिटेशन ही खुद को चेंज करने के बारे में बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बोल देता हूँ, यहाँ पे आंसर आ जाएगा सेकेंडरी सक्सेशन, ठीक है। जो प्राइमरी सक्सेशन होता है वो क्या होता है, पहले एक बेयर लैंड होता है, तो वहाँ पे सॉइल मतलब अच्छा नहीं रहता है, फिर कुछ दिन बाद ऐसे बेयर लैंड में क्या होता है, वो जब उसका फैलो पीरियड खत्म होता है तो उसमें पानी आता है, उसमें एयर का पार्टिकल्स आते हैं, बहुत सारी चीज़ आते हैं, कोई एनिमल आके वहाँ पे वो उसका सेट भी सीट भी रहता है। तो ये सब होके धीरे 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 वो लैंड फर्टाइल होने लगता है, वो खुद को रिकवर करता है, उसमें आर्थ्रोम आर्थोर्म आ जाता है और बाकी बहुत सारा केमिकल चेंजेस, बायोलॉजिकल चेंजेस होता है, ठीक है। तो वो थोड़ा सा मॉडिफाइड हो जाता है जब, तो वहाँ पे सीड आते हैं, बाय बर्ड्स आ सकते हैं, बाय वाटर आ सकता है, बाय एयर आ सकता है, और कुछ भी तरीका से वहाँ पे सीड आते हैं। फिर सीड डिस्पर्सन होने के बाद सीड वहाँ पे जर्मिनेट करते हैं और फॉरेस्ट वहाँ पे शुरू होता है, ठीक है। ये जो पहला स्पेसिस जो आता है वो जनरली हार्डी स्पेसिस रहते हैं। हार्डी स्पेसिस क्यों रहते हैं? क्योंकि वहाँ पर सॉइल इतना अच्छा नहीं, नहीं रहता है, ठीक है। तो उनको सर्वाइवल करने के लिए वहाँ पे अच्छा हार्डी स्पेसिस ही आते हैं। फिर वो जब वहाँ पे सेटलमेंट हो जाते हैं तो इस फेज को बोलते हैं प्राइमरी सक्सेशन, ठीक है। और जो स्पेसिस आता है उसको बोलते हैं पायोनियर स्पेसिस। तो जब वो एस्टेब्लिश हो जाते हैं फिर चलता है सेकंड फेज, ठीक है। तो प्लांट जब बड़, बड़, बड़ा हो जाता है तो उन लोगों में कंपटीशन शुरू हो जाता है, उसको स्पेस चाहिए, उसको फूड चाहिए, न्यूट्रिशन चाहिए, जो कि लिमिटेड है उस जगह पर। ये एक चीज़ है। दूसरा चीज़ क्या है, जो प्लांट है वो भी अपना लिप सेट करता है और थोड़ा सा मिट्टी को और इम्प्रूव करता है, ठीक है। इम्प्रूवमेंट जितना होता है कंपटीशन उतना इंटेंस होता है, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है, वो अपने अपने में जो उनका inter specific intra specific competition इतना हो जाता है, फिर अपने अपने में ही वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। फिर वहाँ पे सॉइल भी चेंज हो गया, माइक्रो क्लाइमेट भी चेंज हो गया, ये सब जैसे चेंज चेंज हो जाता है। फिर क्या होता है ना, यहाँ पे वो, वो जाता है सेकेंडरी सक्सेशन, ठीक है। फिर वहाँ पे नया स्पेसिस आता है, वो सर्वाइव करता है, ठीक है। पहला स्पेसिस आया, वो पूरा क्लाइमेट को चेंज करके रख दिया, फिर दूसरा स्पेसिस वहाँ पे आता है, उसको बोलते हैं सेकेंडरी सक्सेशन। ऐसे करके थर्ड, ऐसे करके पूरा चलता है, टर्शियरी होता है, फिर उसके बाद चलता चलता रहता है, फिर आता है लास्ट, पहले आता है सब क्लाइमैक्स, फिर आता है क्लाइमैक्स। अभी अभी तो उसके बाद पोस्ट क्लाइमैक्स सक्सेशन भी देखने को मिल रहा है। मोस्टली सक्सेशन तो क्लाइमैक्स तक ही लिमिटेड होता है, लेकिन आजकल उससे भी आगे देखने को मिलता है due to edaphic factor, due to climatic factor, ठीक है। फिर आगे चलते हैं। Indian forest are classified into forest type based on, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला भी रिपीट वाला क्वेश्चन है, यहाँ पे आंसर आ जाएगा चैंपियन एंड सेट। और कब हुआ था, तो ये 1968 में हुआ था, ठीक है। एक्चुअली ये जो चैंपियंस और सेट जो क्लासिफिकेशन दिए थे वो 1935 में दिए थे, फिर उसमें कुछ मॉडिफिकेशन हुआ और 1968 में वो उसको मतलब अडॉप्ट किया गया है, ठीक है, इंडियन फॉरेस्ट को क्लासिफिकेशन करने के लिए। हाँ, यहाँ पे एक क्वेश्चन रहेगा, ये किस बेसिस पे क्लासिफिकेशन दिए हैं, इसको मैं लास्ट क्लास में भी डिस्कस कर चुका हूँ, तो आंसर कमेंट में बोलना है, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, सोरगम फॉरेस्ट पॉइजनिंग। जो सोरगम ग्रास होता है उसका जो फॉरेस्ट का पॉइजनिंग होता है वो किस वजह से होता है, ठीक है, इनमें से कौन सा केमिकल वो काम करता है। फिर यहाँ पे आंसर आ जाता है एच सी एन, ठीक है, हाइड्रोजन सियानाइड। ये तो सबको पता होगा, ये बहुत ही मतलब टॉक्सिक एलिमेंट है। इसको अगर हम इंसान हो, एनिमल हो, जो भी इंटेक करता है, विद इन वन आवर इसका रिजल्ट आ जाता है, सफोकेशन होने लगता है और अल्टीमेटली एनिमल का डेथ हो जाता है, ठीक है। तो ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कैसे करेंगे, क्योंकि ऐसे फॉरेस्ट को तो ऐसे वेस्ट नहीं कर सकते ना, तो सॉल्व कैसे करेंगे, ठीक है। तो पहला यहाँ पे देखने का चीज़ जो एच सी एन होता है, ठीक है, वो क्या होता है ना, वोलाटाइल इन नेचर होता है, ठीक है। तो वोलाटाइल इन नेचर मतलब उसको काट के रख देते हो थोड़ा टाइम, फिर उसके बाद ये उड़ जाता है, ठीक है। तो इसलिए एक सफिशिएंट गैप होना चाहिए जब हार्वेस्ट करते हैं और जब एनिमल को खाने को देते हैं, ठीक है। इसको ओपन ग्रेजिंग नहीं कर सकते हैं, इसको स्टॉल फीडिंग से ही खिलाना पड़ता है और ओपन ग्रेजिंग नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तब जब जितना भी वो एक्सपोज होगा उससे एस कम हो जाएगा, फिर उसको हम खिला सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मेरा एक क्वेश्चन ऐड रहेगा, जो हमारा हाइब्रिड नेपियर ग्रास होता है, ठीक है, जो हाइब्रिड नेपियर ग्रास होता है उसमें भी एक पॉइजनिंग एलिमेंट मिलता है, ठीक है। वो होता है कौन सा, ऑक्सालिक एसिड, ठीक है। तो ये चीज़ क्या है, जो ऑक्सालिक एसिड रहता है ना, तो हाइब्रिड नेपियर ग्रास को तो एक्सक्लूसिवली यूज़ करते हैं, सिर्फ आ, मतलब फोरेज के लिए ही यूज़ करते हैं। तो उसमें क्या रहता है, ये जो ऑक्सालिक एसिड रहता है वो अप टू थर्टी सेंटीमीटर तक ही रहता है, ठीक है, थर्टी सेंटीमीटर तक ही रहता है। तो जब उसको हार्वेस्ट करते हैं हम हाइब्रिड नेपियर को, तो इतना याद रखना है उसका harvesting height more than thirty centimetre होता है और जनरली 45 सेंटीमीटर से ऊपर से ही कट लिया जाता है, ठीक है, उससे नीचे से नहीं लिया जाता है। क्यों नहीं लिया जाता है? क्योंकि उसमें ऑक्सालिक एसिड रहता है, ठीक है, वो भी एक पॉइजनिंग एजेंट है। फिर आगे चलते हैं, सियन इज, सियन क्या चीज़ है भाई, क्वेश्चन यहाँ पे है, सियन क्या है। तो ये जो ग्राफ्टिंग हमारा एक प्रोसेस है, ग्राफ्टिंग जो प्लांट बनाते हैं हम, ग्राफ्ट प्लांट बनाते हैं, तो उसमें क्या होता है, जो ये जो रहता है ना हमारा, एक चीज़ रहता है वो बोलते हैं सियन, दूसरा चीज़ रहता है स्टक, ये दोनों का कॉम्बिनेशन से एक ग्राफ्ट प्लांट बनता है, ठीक है। तो कैसे बनता है, तो ये तो ये आ गया हमारा सॉइल, ठीक है। तो यहाँ पे है प्लांट, ठीक है, जो सीडलिंग रहता है, ठीक है। तो फिर कर, फिर इसको क्या किया जाता है, इसको ऐसा कट किया जाता है, ठीक है। तो कट कर देने से आ, क्या होता है, जो ऊपर वाला प्लांट रहता है उसको रिमूवल कर देना है, क्योंकि ये पूरा एक यंग प्लांट है, ठीक है, ये चीज़ पूरा यंग है। फिर इसमें क्या रहता है, जब यहाँ से कट कर दिए, ठीक है, तो फिर उस पर एक नया सा ऐसे नया सा सूट वाला पोर्शन लाके इस जगह उसको लगा देते हैं, ठीक है, इस जगह पे, ठीक है। तो ये बन जाता है, एक कॉम्बिनेशन बन जाता है। ये ये पोर्शन को बोलते हैं जो स्टॉक बोलते हैं, और ये ऊपर का पोर्शन बोलते हैं सियन बोलते हैं, ठीक है। तो ये बीच से ऐसे अटैच हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ को बोलते हैं ग्राफ्टिंग। तो जो ऊपर का चीज़ आता है उसको बोलते हैं सियन, ठीक है, नीचे वाला को बोलते हैं स्टॉक। तो सियन क्या होता है, ग्राफ्टेड सूट होता है, और ग्राफ्टेड रूट को बोलते हैं स्टॉक, ठीक है। तो यहाँ पे जो सियन होता है वो जनरली ओल्डर देन रहता है स्टॉक से, ठीक है। स्टॉक रहता है यंग, सियन रहता है ओल्डर। इस वजह से क्या होता है, जब सियन ओल्ड होता है तो उससे जो जो उसका फ्रूटिंग और फ्लावरिंग का जो टाइम होता है वो बहुत रिड्यूस हो जाता है। अप्रोक्सीमेटली अगर कोई भी अगर हॉर्टिकल्चर प्लांट को देख ले, उसका अगर fruiting time five year to ten year है, तो अगर उसको हम ग्राफ्टिंग करते हैं वो थ्री टू फाइव ईयर्स में फ्रूट देना शुरू कर देता है, ठीक है। तो इसलिए ये बहुत मतलब सक्सेसफुल मेथड भी है। फॉरेस्ट का बहुत सारे ट्रीज में इसको यूज़ किया जाता है for better survival, better establishment, ठीक है। फिर आगे चलते हैं।
Sustainable land use system involves tree combination with crop and animals in same unit of land, ठीक है। तो ये चीज़ क्या है, जहाँ पे ट्री भी रहता है, एनिमल भी रहता है और क्रॉप्स भी रहता है, ठीक है, इसको बोलते हैं हम एग्रोफॉरेस्ट्री में इसको इंक्लूड करते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा टाइप का एग्रोफॉरेस्ट्री सिस्टम है, यह है एग्री सिल्वी पास्टरल सिस्टम। तो इसमें क्या रहता है, ये तीनों कंपोनेंट रहता है, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, social forestry term was coined by, social forestry का जो टर्म है वो कॉइन किया गया था वेस्टोबी, वेस्टोबी के तर, का, के द्वारा कॉइन किया गया था, ठीक है। तो सोशल Forestry चीज़ क्या होता है, हमारा जितना भी एरिया है, मतलब जिस एरिया में हम लिविंग करते हैं, ह्यूमन हैबिटेशन है, तो उसका आसपास का जंगल तो हम काट दिए, ठीक है, लेकिन प्लांट तो चाहिए ना, सर्वाइवल के लिए प्लांट तो चाहिए। तो क्या करते हैं, जिस एरिया में फॉरेस्ट नहीं होना चाहिए उस एरिया में हम फॉरेस्ट बनाते हैं, ठीक है। जैसे कोई वेस्टलैंड हो गया, वहाँ पे फॉरेस्ट नहीं है लेकिन वहाँ पे हम बनाते हैं, ठीक है। कुछ फार्म है, उसका बंड है, बंड में तो जैसे भी खाली पड़ा रहता है, कभी-कभी उसमें कुछ, अ, क्रॉप्स किया जाता है लेकिन वो बहुत ही मिनिमल अमाउंट में होता है, ठीक है। तो वहाँ पे भी हम कर सकते हैं कुछ ऐसे, मतलब जो हमारा generally forest outside the forest area forest बनाना है, इसको बोलते हैं सोशल Forestry, ठीक है। तो ये कहाँ पे पहले शुरू हुआ था, ये होता है गुजरात में, ठीक है। तो कब शुरू हुआ था, नाइनटीन सेवेंटीज़ में, नाइनटीन सेवेंटीज़ टू 1976 इस बीच में शुरू हुआ था विस्टोबी के द्वारा सोशल Forestry. फिर चलते हैं नेक्स्ट, अ, क्वेश्चन के तरफ, Tangia. Tangia was first introduce by, जो टंगिया क्या है, पहले मैं लास्ट क्लास में भी बोल चुका हूँ, टंगिया सिस्टम में ट्री होता है, जो फॉरेस्ट एरिया होता है तो उस ट्री के बीच में एग्रीकल्चरल क्रॉप किया जाता है, क्योंकि वीड सप्रेशन के लिए, फिर न्यूट्रिशन कंपटीशन को कमान घटाने के लिए, और बाकी बहुत सारा फायदा है टंगिया का, ठीक है। और मैं लास्ट क्लास में ये भी पूछा था टंगिया सिस्टम में कितना लैंड दिया जाता है, तो इसको भी कमेंट में लिखना है। और ये जो टंगिया सिस्टम है ये पहले इंट्रोड्यूस किया गया था ब्रांडिस के द्वारा, ठीक है, 1890 में ब्रांडिस के द्वारा किया गया था। और फास्ट सक्सेसफुल टंगिया हुआ था नॉर्थ बंगाल में, ठीक है। फिर, अ, next question, the practice of managing row of closely planted woody plants with annual crops in alley system, ठीक है। एले सिस्टम बिटवीन हेज, ठीक है। तो एले सिस्टम क्या होता है, अभी जो बोला था ट्री जो होते हैं इसमें ट्री भी रहता है और एग्रीकल्चर क्रॉप भी रहता है। जो ट्री रहता है वो लाइनिंग में, एक ही लाइन में रहते हैं, ठीक है। उसका row to row distance fix रहता है, plant to plant distance fix रहता है, ठीक है। तो जो बिटवीन रो रहता है, एक रो ट्री हो गया, फिर, अ, दूसरा रो ट्री हो गया, तो इस बीच जो गैप रहता है उसमें एग्रीकल्चरल क्रॉप किया जाता है, ठीक है। तो ये जो सिस्टम हो गया इसको हम बोलते हैं एग्री एग्रीकल्चरल सिस्टम। तो इस सिस्टम में क्या रहता है, जो रोज रह गया ट्री का उसको बोलते हैं हेज, ठीक है। तो यहाँ का आंसर आ जाएगा हेज रो इंटरक्रॉपिंग, ठीक है। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ।
Most suitable species for reclamation of sandy soil, sandy soil को रिक्लेम करने के लिए इनमें से कौन सा स्पेसीज बहुत ही सुइटेबल है? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा कैजुरिना इक्विसेटिफोलिया, ठीक है। तो यहाँ पे जो सैंडी सॉइल के बारे में बोला गया है वो स्पेशली है कोस्टल सैंडी सॉइल, ठीक है। Casuarina is the best species for coastal sandy soil. वो अच्छ-, बहुत अच्छे से मतलब उसका सीडलिंग वहाँ पे ग्रो भी करता है और बहुत अच्छे से सॉइल को रिक्लेम भी कर लेता है, क्योंकि इसका जो ड्राई मैटर रहता है जो सॉइल के साथ, अ, इजीली मिक्स हो जाता है, क्योंकि इसका लीफ बड़ा नहीं है, पूरा छोटा छोटा, मतलब इसका लीफ तो मॉडिफाइड ही लीफ है, तो पूरा छोटा छोटा रहता है और इजीली मिक्स हो जाता है सॉइल के साथ, ठीक है, डिकम्पोज हो जाता है। फिर आए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ, यहाँ पे एक ऐड करना चाहूँगा, ये तो हो गया कोस्टल सैंडी सॉइल के बारे में। दूसरा है सैंड ड्यून। तो यहाँ पे क्वेश्चन है सैंड ड्यून, अ, एस्टेब्लिशमेंट के लिए कौन सा स्पेसीज का यूज किया जाता है, उसको कमेंट में लिखना है, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, forestry D and D, D and D, design and diagnosis, ये जो टर्म है, अ, तो डी एंड डी किसमें होता है, वो एंटायर इकोलॉजिकल जोन में होता है कंट्री का, तो उसमें क्या किया जाता है, ठीक है। तो पहले जो डी एंड डी होता है उसमें क्या चीज़ होता है ना, जो जितना भी अ, हमारा एग्रीकल्चरल लैंड बोल सकते हैं, जितना भी, अ, इकोलॉजिकल एरिया है, ठीक है, ट्री हो, एग्रोफॉरेस्ट्री का, अ, पार्ट है तो ट्री होता है, उसमें क्रॉप्स भी होता है, उसमें तो कितना एरिया में है, क्या है, उसमें क्या प्लानिंग करना चाहिए, ये सब के लिए डी एंड डी किया जाता है, ठीक है। तो मतलब कैसा कैसा प्लान करेंगे, तो कैसा कैसा क्रॉप को कहाँ पे कहाँ पे करना है, डिजाइन क्या होगा, ये सब चीज़ का, ठीक है। तो यहाँ इस सिस्टम में अगर हम एक बड़ा एरिया को लेते हैं, यहाँ पे तो कंट्री वाइड एरिया को लिया जा रहा है, तो ये तो बहुत बड़ा एरिया हो गया, तो यहाँ पे आंसर आ जाए मैक्रो डी एंड डी, ठीक है। दो तरह का होता है, एक मैक्रो होता है, एक माइक्रो होता है। जो माइक्रो होता है ना वो जनरली एक स्मॉल एरिया में किया जाता है, न, मतलब स्मॉल एरिया में क्यों किया जाता है, क्योंकि स्मॉल एरिया में जो इकोलॉजिकल, अ, कंपोनेंट होता है वो कांस्टेंट रहता है, ठीक है। वहाँ पे तो क्लाइमेट चेंज वेरिएशन नहीं होता है, एक छोटा एरिया में होता है, जितना एरिया में क्लाइमेट चेंज वेरिएशन नहीं होता है उतना एरिया में किया जाए तो उसको बोलते हैं माइक्रो डी एंड डी, ठीक है। तो माइक्रो डी एंड डी क्या होता है, मतलब हमारा कंट्री को ही देख ले, यहाँ पे ट्रॉपिकल क्लाइमेट भी मिलता है, सब ट्रॉपिकल भी मिलता है, टेम्परेट भी मिलता है, और ऐसे करें तो कोस्टल क्लाइमेट अलग रहता है, टेरेस्ट्रियल मतलब, अ, इनसाइड जो कंट्री का इनसाइड एरिया है उस वहाँ पे भी क्लाइमेट अलग रहता है। तो ये सब जितना वेरिएशन है ना, तो यहाँ पे कहाँ पे रेनफॉल बहुत ज़्यादा होता है, कहाँ पर रेनफॉल बहुत ही कम रहता है, तो इत-, इतना सब वेरिएशन को देख के जो जिससे डिजाइन किया जाता है उसको बोलते हैं मैक-, मैक्रो डी एंड डी, ठीक है। छोटा एरिया पे जहाँ पे क्लाइमेट क्लाइमेट कांस्टेंट है वहाँ पे किया गया तो वो हो गया मैक्रो डी एंड डी। अगर बड़ा एरिया पे करते हैं more than one type of climate देखने को मिलता है उसको बोलते हैं मैक्रो डी एंड डी। फिर आगे चलते हैं, ठीक है। Jhuming, jhuming is the other name of, jhuming other name of shifting cultivation, ठीक है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन को झूमिंग किया जाता है, इसका अदर नेम भी है पोड़ू भी बोलते हैं इसको, ठीक है, और बहुत सारा नाम है। तो झूमिंग जो नेम है वो कहाँ पे कहा जाता है, ठीक है, इसको आपको कमेंट में लिखना है झूमिंग। ये तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन का पार्ट हो गया। शिफ्टिंग कल्टीवेशन को अगर एग्रीकल्चर एग्रोफॉरेस्ट्री का टर्म में देख ले तो इसको बोलते हैं फैलो लैंड एग्रीकल्चर, ठीक है। फैलो लैंड एग्रीकल्चर मतलब यहाँ पे क्या होता है, एक बार शिफ्टिंग कल्टीवेशन में क्या किया जाता है ना, जितना भी फॉरेस्ट एरिया है उसको फेलिंग किया जाता है, फिर ठीक है। ये मोस्टली एक बहुत ही डिटोरियस प्रोसेस है क्योंकि इससे क्लाइमेट के ऊपर बहुत हैवी प्रेशर पड़ता है, सॉइल के ऊपर पड़ता है, फिर एयर के ऊपर पड़ता है, वाटर स्ट्रेस होता है, बहुत सारा प्रॉब्लम इससे आता है, ठीक है। तो लेकिन ये generally by the Britishers India में आया था ये सिस्टम, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया जाता है ना, जितना ट्री एरिया है उसको फेलिंग किया जाता है, फिर उसको फायर उसमें किया जाता है, फायर कर देने के बाद उसका जो आसेस रहता है वो सॉइल में मिक्स हो जाता है। तो ये ऐसा मानना है कि सॉइल का फर्टिलिटी बढ़ जाता है, ठीक है। वो बहुत ही फ्यू पीरियड के लिए होता है, मोस्टली एक साल, फिर उसमें अगर क्रॉपिंग कर दे तो सेकेंड ईयर में नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, तो जब एक बार क्रॉपिंग कर दिए फिर क्या होता है, सेकेंड ईयर से इसको ऐसे ही खुला छोड़ा जाता है, ठीक है। अब अगर खुला छोड़ दिया गया फिर उसमें क्या होता है, कुछ दिन बाद ग्रासेस आते हैं, कुछ दिन बाद श्रब्स आते हैं, धीरे धीरे ट्री आता है, इससे जो आ, मतलब सॉइल ऐसे ही वेस्ट होकर पड़ा रहा, ठीक है, वहाँ पे, तो वो अपने आप को फिर रिकवर करता है। और ये जो पीरियड होता है ना, ये मोर देन ट्वेल्व ईयर होता है, ठीक है। तो इतना पीरियड के बाद फिर से आते हैं, फिर उस एरिया को पूरा क्लीन कर देते हैं, फिर फायर कर देते हैं, फिर क्रॉपिंग करते हैं, फिर छोड़ देते हैं। ये mostly tribal area, tribal belt जो है वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है झूमिंग का, ठीक है। और फिर आगे चलते हैं, based on the nature of components, यहाँ पे नेचर ऑफ कंपोनेंट्स के हिसाब से Nair classified the agroforestry system into how many groups, ठीक है। तो यहाँ पे नेचर ऑफ कंपोनेंट के हिसाब से, फंक्शनल रोल के हिसाब से यहाँ पे चार भागों में डिवाइड किया गया है, ठीक है। एग्री सिल्विकल्चरल सिस्टम, ठीक है, silvi pastoral system, agri silvi pastoral system and other system, ठीक है। ये चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। फिर आगे चलते हैं, यहाँ पे कंपोनेंट क्या क्या हो गया, एग्री सिल्विकल्चरल में कंपोनेंट आता है एग्रीकल्चरल क्रॉप एंड सिल्विकल्चरल क्रॉप, मतलब ट्री एंड एग्रीकल्चरल क्रॉप। फिर एग्री फिर जो सिल्वी पास्चरल आ गया, सिल्वी पास्चरल में आता है कंपोनेंट क्या क्या, सिल्विकल्चरल मतलब ट्री आता है, फिर आता है पास्चरल, पास्चरल में आता है ग्रासेस और एनिमल, ठीक है। सिल्वी पास्चरल में हो गया ट्री, ग्रास, एनिमल। फिर नेक्स्ट आता है एग्री सिल्वी पास्चरल, इसमें जैसे होम गार्डन हो गया, वहाँ पे ट्री भी होता है, एग्रीकल्चरल क्रॉप भी होता है, फॉरेस्ट भी होता है, एनिमल भी होता है, ठीक है। फिर आ गया अदर, अदर कैसे आ गया, अदर में आ गया जैसे एपी सिल्वीकल्चर हो गया, मतलब सिल्वीकल्चर में ट्री भी रहता है, एपीकल्चर में हनी भी, भी रहता है, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, a hormone which is known as stress hormone, तो यहाँ पे आंसर आता है ए बी ए, ठीक है, एब्सिसिक एसिड। ये इसके बारे में कल भी बोला था लास्ट क्लास में। तो इसमें क्या होता है, जो जब कोई भी स्ट्रेस सिचुएशन आता है, मगर वाटर का स्ट्रेस आ गया, विंटर में वाटर स्ट्रेस बहुत रहता है तो वाटर का स्ट्रेस आ गया या कुछ भी हो गया तो उससे प्लांट से लीफ झड़ जाता है, ठीक है, प्लांट कंप्लीटली लीफलेस हो जाता है, मोस्टली डेसिडोस प्लांट। तो इसमें ये क्यों होता है, ये एब्सिसिक एसिड की वजह से होता है। वो क्या करता है, जब स्ट्रेस आता है ना तो प्लांट का जो एब्सिशन का प्रोसेस रहता है उसको स्पीड अप करता रहता है। एब्सिशन में क्या होता है, जो ओल्डर पार्ट है वो अपने आप टूट के प्लांट से गिर जाता है, ठीक है, अपने आप नेचुरली सेडिंग हो जाता है। तो ये एब्सिसिक एसिड के वजह से ये होता है। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा ए बी ए। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Shifting cultivation is most prevalently. तो यहाँ पे मैं पहले भी हिंट दे चुका हूँ, shifting cultivation mostly tribal area जो होता है, ट्राइबल बेल्ट होता है, वहाँ पे वहाँ का बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा नॉर्थ ईस्ट इंडिया, ठीक है। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेंट्रल एरिड रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो सेंट्रल एरिड रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो कहाँ पे है, इसको भी ला, लास्ट क्लास में डिस्कस किया हूँ, ये वाला भी रिपीट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे आ जाता है जोधपुर, ठीक है। और बाकी जो एफ आर आई वाला बा, बाकी जो इंस्टीट्यूट है रिसर्च इंस्टीट्यूट, उसको भी याद करना है। फिर चलते हैं next question. Home garden is highly suitable for, जो होम गार्डन होता है वो अभी कुछ टाइम पहले बोला कौन सा एक सिल्विकल्चरल सिस्टम में आता है, वो होता है एग्री सिल्वी पास्टरल सिस्टम। कौन सा? Agri silvi pastoral system, home garden. तो ये कौन सा एरिया में किया जाता है? Humid and sub humid region में। और पहले मोस्टली कहाँ पे देखने को मिलता है होम गार्डन? बेसिकली केरला में, ठीक है। फिर आगे चलते हैं। हाँ, और यहाँ पे एक जो एरिड एरिड रीजन रहता है वहाँ पे कौन सा सिल्विकल्चरल सिस्टम यूज किया जाता है, एग्रोफॉरेस्ट्री सिस्टम, वो होता है सिल्वी पास्टरल सिस्टम, ठीक है। वहाँ पे सिल्वी पास्टरल सिस्टम होता है एरिड रीजन में। और हिल रीजन में जो होता है, हिल रीजन में जनरली टोंगिया सिस्टम यूज किया जाता है, ठीक है। और बाकी आ गया हाईलैंड, हाईलैंड एरिया में वैसा तो स्पेसिफिक नहीं है, फिर भी सिल्वी हॉर्टिकल्चरल सिस्टम यूज किया जाता है हाईलैंड एरिया में, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, जनरली शेल्टर बेल्ट का शेप क्या होता है, ठीक है। शेल्टर बेल्ट जो चीज़ है वो क्या है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा लैंड एरिया, ठीक है। तो यहाँ पे है प्लांटेशन, ठीक है। यहाँ पे बड़ा ट्री है, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर ग्रासेस, श्रब, ऐसा सब करके है, ठीक है। दोनों साइड ऐसे ही है, तो इसको बोलते हैं शेल्टर बेल्ट, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, अगर एयर आता है, ठीक है, तो इसे इस डायरेक्शन अगर एयर आता है तो जब यहाँ से आता है तो इसका मूवमेंट ऐसे हो जाता है, ठीक है। तो इससे वजह से क्या होता है, जो एयर का स्पीड कम रहता है वो जितना डिस्ट्रक्शन करना रहता है लैंड एरिया में उतना नहीं कर पाता है, ठीक है। तो यहाँ पे शेल्टर बेल्ट का शेप कैसा होता है, ट्रायंगुलर रहता है, ठीक है। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
The combination of wheat with eucalyptus was common in, eucalyptus में जो यूकेलिप्टस के साथ व्हीट का कॉम्बिनेशन वो कहाँ पे कॉमन बहुत है, वो है पंजाब, ठीक है। फिर चलते हैं आगे question, queen, queen of timber, ठीक है। तो क्वीन ऑफ टिम्बर होता है टीक। हाँ, यहाँ पे बहुत सारा कंफ्यूजन आता है, किंग ऑफ टिम्बर क्या होता है, क्वीन ऑफ टिम्बर क्या होता है, ठीक है। तो कि-, किंग ऑफ टिम्बर बोलो, क्वीन ऑफ टिम्बर बोलो, आंसर होता है टीक, ठीक है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। और बाकी अगर बोलते हैं किंग ऑफ, uh, फॉरेस्ट, तो किंग ऑफ फॉरेस्ट होता है लायन, ठीक है, वो ट्री नहीं होता है। फिर आगे चलते हैं, agro forestry practice of growing albizia with sorghum. तो यहाँ पे ऑप्शन में है हाइड्रोमॉर्फिक, जीरोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक, जियोमॉर्फिक, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा गौर करने वाला चीज़ है फाइटिक, ठीक है। फाइटिक वर्ड ही रिलेट होगा ना, जहाँ पे ट्री है ग्रास है तो फाइटिक वर्ड ही वहाँ से रिलेट होगा ना, मॉर्फो वर्ड तो रिलेट नहीं होगा, ठीक है। हाइड्रोमॉर्फिक सिस्टम होता है वाटर का कैसे मॉर्फोलॉजी है, वहाँ पे वाटर कैसा है, सॉइल कैसा है, वो, वो मोस्टली सिविल वर्क्स में यूज होता है हाइड्रोमॉर्फिक मॉर्फिक सिस्टम। जीरोमॉर्फिक सिस्टम भी नहीं होगा, जियोमॉर्फिक सिस्टम भी नहीं होगा, यहाँ पे आता है मेसोफाइटिक सिस्टम, ठीक है। फाइटो वर्ड से ही पता चल जा रहा है। फिर, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Silvipasture means, silvipasture means क्या होता है, जो सिल्वीकल्चर अभी बोला, सिल्वीकल्चर क्रॉप रहता है, फिर ग्रासेस रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा ट्री एंड ग्रासेस। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ऑन स्लोपिंग ग्राउंड, जो स्लोपिंग ग्राउंड रहता है उसमें डीबीएच, डीबीएच जो मेजर होता है वो कैसे मेजर होता है, ठीक है। तो डीबीएच होता है diameter at breast height. Breast height का बोला था दो, अ, कंपोनेंट मेजर किया जाता है, मोस्टली इंडिया में 1.37 मीटर होता है, बाकी वो वेस्टर्न कंट्री जितना है उसमें 1.3 मीटर होता है, ठीक है। यूरोपियन कंट्रीज में 1.3 मीटर होता है। और, अ, ये मोस्टली जो स्लोपी एरिया जितना रहता है उसमें हमेशा अपहिल साइड में जिस तरह प्लांट, मतलब ऐसे थोड़ा सा समझा लेता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा देखते हैं। तो ये हो गया सरफेस एरिया, ये है प्लांट, ठीक है। अगर प्लांट ऐसा सोया हुआ है ना तो जिस एंगल में ये वाला एंगल रहता है तो उसी साइड में हमेशा ऐसे करके डीबीएच लिया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया डीबीएच, ऐसे ये है प्लांट, इस एंगल में हमेशा लिया जाता है, ठीक है। तो अगर स्लोपी लैंड, ऐसा स्लोपी लैंड है, ठीक है, तो यहाँ पे जो ट्री है ये हो गया ट्री, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो शॉर्ट एंगल जो रहता है ये हो गया शॉर्ट एंगल, तो यहाँ पे हम लेते हैं डीबीएच, हमेशा ही शॉर्ट एंगल पे ही डीबीएच लिया जाता है, ठीक है, क्लियर। फिर चलते हैं आगे, breaking of seed dormancy by low temperature treatment, ठीक है। लो टेम्परेचर ट्रीटमेंट को जनरली बोलते हैं वर्नलाइजेशन, ठीक है। लो टेम्परेचर देके जहाँ पे करते हैं उसको वर्नलाइजेशन बोलते हैं। फिर, आ, ये और बाकी तो अदर मेथड है। फिर आगे चलते हैं, अ, volume of log is calculated by using, या जो लॉग का जो वॉल्यूम होता है वो यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला में कैलकुलेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे होता है जी बाई फोर, whole square into L, ठीक है। तो ये जो फॉर्मूला है यहाँ पे ये क्वेश्चन मैं भी पहले भी रिपीट कर चुका हूँ, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन है यहाँ पे थोड़ा सा जो G by four whole square L हो गया वॉल्यूम कैलकुलेशन का, ये फॉर्मूला को कौन सा फॉर्मूला कहा जाता है, ठीक है। ये कौन सा वाला फॉर्मूला इसको किसने दिया था, इसको कमेंट में लिखना है, ठीक है। और हाँ, ये जो फॉर्मूला है उसका एफिशिएंसी कितना है, ठीक है, ये बात भी लिखना है कमेंट में। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, प्रेसलर्स इंक्रीमेंट बोरर। ये जो प्रेसलर्स इंक्रीमेंट बोरर हो गया, इंक्रीमेंट बोरर से क्या मापेंगे, इंक्रीमेंट ही मापेंगे, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, the formula of converting DOB to DUB, ठीक है। तो यहाँ पे तो सारा गर्थ दिया हुआ है, ठीक है। तो इसका एक्चुअली फार्मूला हो जाएगा D dash equal to D, sorry D equal to D dash minus two pi T, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे जी बदले डी होना चाहिए था, ठीक है। फिर आगे चलते, जो यहाँ पे टी क्या है, टी होता है थिकनेस, जो बार्क का थिकनेस होता है वो होता है टी, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, the branch of forestry which deals with the determination of dimension, form, age and increment of single tree, stand और होल ट्री और आइदर स्टैंडिंग और आफ्टर फेलिंग, ठीक है। तो यहाँ पे मेजरमेंट का बात आ रहा है, तो मेजरमेंट तो वर्ड रिलेटेड टू मेट्री, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा डेंड्रोमेट्री। पहले मैं बोला था dendro word related to woody plants, trees, ठीक है। तो डेंड्रो हो गया वहाँ पे, मेट्री तो मेजरमेंट है, तो वुडी प्लांट का मेजरमेंट करने को डेंड्रोमेट्री बोलते हैं। मे भी उसका हाइट हो सकता है, मे भी उसका डायमीटर हो सकता है, मे भी फॉर्म हो सकता है, मे भी कुछ हो सकता है, एज होता है, इंक्रीमेंट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। फिर तो इस, ये इसका आंसर हो गया डेंड्रोमेट्री। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ऑर्थोट्रॉपिक, ऑर्थोट्रॉपिक जो ग्रुप होता है इनमें से कौन सा ऑर्थोट्रॉपिक ग्रुप में आता है, ठीक है। ऑर्थोट्रॉपिक चीज यही डिनोट करता है, ऑर्थो मीन्स जो 90 डिग्री एंगल होता है, तो इनमें से कौन सा 90 डिग्री एंगल में बढ़ता है, तो ऐसे बढ़ता है, इसका आंसर तो ट्री ही है, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। फिर आगे चलते हैं, pigment, pigment which prevent the photo oxidation of chlorophyll. जो क्लोरोफिल में फोटो ऑक्सीडेशन होता है, पहले ये चीज को जानते हैं फोटो ऑक्सीडेशन क्या होता है। जब जो लाइट का इंसिडेंस होता है वो बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी में लाइट आता है, तो उसमें क्या होता है, प्लांट का लीफ बर्न हो जाता है, ठीक है, तो लीफ बर्न हो जाता है, ये जनरल प्रोसेस है। लेकिन प्लांट में ऐसे भी पिगमेंट होते हैं तो वो प्रिवेंट करते हैं वो बर्निंग इफेक्ट को, ठीक है। तो प्लांट बर्न ना हो, लीफ बर्न ना हो, उसके लिए प्लांट में एलिमेंट है, वो कौन सा टाइप का एलिमेंट है, ठीक है, तो वो होता है कैरोटिनॉइड्स, ठीक है। कैरोटिनॉइड का काम क्या होता है, जब एक्सेस अमाउंट में आ जाता है, जो इंसोलेशन आ जाता है, तो पहले तो हमको पता है जो क्लोरोफिल बी होता है वो पहले एक्टिव होता है, फिर क्लोरोफिल ए एक्टिव होता है। तो ये क्या करता है, जितना भी इंसोलेशन आ रहा है और वो क्लोरोफिल बी के द्वारा कैप्चर हो रहा है, उसको लेकर तुरंत ही क्लोरोफिल ए के पास पहुंचा देता है, ठीक है। तो वहाँ पे वहाँ पे स्ट्रेस नहीं रहता है और फोटो ऑक्सीडेशन होने का डर भी नहीं रहता है, ठीक है।
फिर चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट इंडियन फॉरेस्ट एक्ट कब ड्राफ्ट हुआ था? जो फर्स्ट इंडियन फॉरेस्ट एक्ट है वो ड्राफ्ट हुआ था 1865 में, ठीक है, वो बिफोर इंडिपेंडेंस हुआ था। और वहाँ पे क्या था ना, जो सोल ऑब्जेक्टिव था वो एग्रीकल्चर के ऊपर फोकस था। तो वहाँ पे ये चीज़ क्लियर मेंशन था, कोई भी मतलब फॉरेस्ट एरिया है किसी भी आदमी को उससे मतलब इतना एरिया लीज पे दे दिया जाता था, वो फिर वहाँ पे जो जितना ट्री था उसको हार्वेस्ट कर दिया, कर देता था और वहाँ पे फिर क्या किया जाता ना, एग्रीकल्चर क्रॉप किया जाता। ये था सिस्टम वहाँ पे। लेकिन वो पहला फॉरेस्ट एक्ट था। और हाँ, ये इसलिए भी किया जाता था कुछ एरिया को वहाँ पे प्रोटेक्शन में रख, रख दिया जाता। जनरली वो प्रोटेक्शन नहीं था, वो प्रोडक्शन स्पेसिस पे रखा जाता था, इतना एरिया से टिम्बर प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो ये हो गया। और यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन हमारा आज का आ जाता है, first Indian inspector of general, first Indian IGF कौन है इनमें से, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर आ जाता है एम डी चतुर्वेदी, ठीक है। और ये हमारा इंडिपेंडेंस का, इंडिपेंडेंस जब हुआ था तो ये पहले इंडिपेंडेंट इंडियन आईजीएफ थे और ये लास्ट ब्रिटिश इंडिया आईजीएफ थे, ठीक है। जब इंडिपेंडेंस हुआ, जब आ, उस टाइम में यही पावर पर थे, ठीक है। तो ये हो गया एम डी चतुर्वेदी, ठीक है। आज का सेशन यहीं पे एंड करते हैं। और कैसा लगा आपको कमेंट में लिखना है, और अच्छा लगा तो लाइक भी करना है, और kindly शेयर और सब्सक्राइब भी करिए, ठीक है। इससे थोड़ा सा हौसला ज़्यादा बढ़ता है, ठीक है। आज के लिए थैंक यू.